डिस्कस कर रहे थे सीक्वेंस के बारे में, ठीक है। सीक्वेंस के बारे में हम पढ़ चुके थे। सीक्वेंस क्या होती है भाई, जिसमें जो डोमेन होगी वो सेट ऑफ नेचुरल नंबर होनी चाहिए और जो रेंज है वो किसी भी सेट की हो सकती है। डोमेन के बारे में डिस्कस कर लिया था। डोमेन क्या होती है, जो भी हम इनपुट वैल्यू प्रोवाइड करेंगे वो होगी हमारी डोमेन, और जो इनपुट वैल्यू प्रोवाइड कराने के बाद जो हमारा आउटपुट रिजल्ट आएगा उसको हम कहेंगे रेंज ऑफ द सीक्वेंस, ठीक है भाई। अब देखिए भाई क्या होता है, सीक्वेंस के बारे में पढ़ चुके थे हम, कैसे डिनोट करते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे range range of a sequence. जो सीक्वेंस होगी उसकी रेंज क्या होगी भाई, range of a sequence heading डाल लीजिए। रेंज ऑफ ए सीक्वेंस क्या होगी भाई, जो सीक्वेंस होगी उससे हमें डिस्टिंक्ट टर्म मिलेंगी, कुछ वैल्यूज़ आएंगी, उनका जो सेट होगा ना उसको हम कहेंगे range of a sequence. The set of all distinct term of a sequence A N. कोई सीक्वेंस है हमारे पास ए एन, उससे जो हमें डिस्टिंक्ट टर्म अलग अलग जो वैल्यूज़ आएंगे, अलग अलग टर्म्स मिलेंगी, उनका जो सेट होगा उसको हम कहेंगे रेंज ऑफ ए सीक्वेंस, ठीक है भाई। देख लिया रेंज ऑफ सीक्वेंस क्या होता है, जो हमारे पास सीक्वेंस होगी उससे हम हमें जो डिस्टिंक्ट टर्म मिलेंगी उनका जो सेट होगा उसको कहेंगे रेंज ऑफ ए सीक्वेंस। उसको डिनोट कैसे करते हैं भाई सेट को, ए ऑफ एन, जहाँ पे एन होगा वो हमारा नेचुरल नंबर से बिलोंग करेगा भाई, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल देख लीजिए, एग्जाम्पल में क्या होगा, कोई सीक्वेंस ले लिया हमने ए एन, सीक्वेंस क्या है भाई माइनस वन की पावर एन, ये सीक्वेंस ले ली, हमें इसकी रेंज निकालनी है भाई सीक्वेंस की। तो क्या करेंगे भाई, एन क्या था, नेचुरल नंबर से बिलोंग करना चाहिए, एन की वैल्यू पुट करेंगे, पहले पुट करेंगे एन की वैल्यू वन, तो ए ऑफ वन कितना आ जाएगा, माइनस वन की पावर वन, माइनस वन की पावर वन है भाई, वो क्या आएगा आंसर माइनस वन, क्यों, क्योंकि ये ओड है, ठीक है। अब आगे पुट करते हैं एन की वैल्यू टू, तो ए ऑफ टू क्या आएगा भाई, माइनस वन का स्क्वायर, माइनस वन का स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी भाई, minus one into minus one, ये क्या होगा भाई, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी वन, तो ये क्या आ गया वन। ऐसे ही हम थ्री पुट करेंगे ए थ्री, तो क्या होगा माइनस वन की पावर थ्री, इसकी वैल्यू कैसे आएगी भाई, ये माइनस वन को तीन बार मल्टीप्लाई कर दो भाई, तो माइनस माइनस प्लस और plus into minus one is equal to minus one, plus और माइनस वन की मल्टीप्लाई करेंगे तो भाई माइनस आएगा, तो माइनस वन वैल्यू आ गई। अब ऐसे ही ए थ्री पुट कर दिया, ए फोर पुट करेंगे, ए फोर पुट करेंगे तब क्या आएगा भाई वन आ जाएगा, क्यों, क्योंकि इवन पावर आ जाएगी। तो इससे हमने क्या देखा कि जब ओड पावर होगी ना तब तो माइनस वन आया, इवन पावर होगी तो वन आया, मतलब दो ही डिस्टिंक्ट टर्म मिली हमें, माइनस वन और one. A of one is equal to minus one की पावर एन से हमें दो डिस्टिंक्ट टर्म मिली, वो कौन कौन सी मिली भाई, माइनस वन और वन मिली। तो ये क्या हो गया भाई, माइनस वन और वन, ये हो गया हमारा रेंज हो गई इस सीक्वेंस की, जो हमारे पास सीक्वेंस थी माइनस वन की पावर एन, इसकी रेंज आ जाएगी minus one comma N one, minus one comma one.
एक तो प्लस वन और एक माइनस वन, ये इसका सेट आ गया रेंज का, ठीक है। अब नोट कीजिए भी, जो सीक्वेंस होगी ना हमारे पास ए एन, जो सीक्वेंस ए एन होगी उसके पास हमेशा इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स होंगी भी। सीक्वेंस होगी A N always has an infinite number of term, but लेकिन जो रेंज होगी ना, रेंज सेट होगा सीक्वेंस का, जैसे ये रेंज, ये रेंज सेट निकाला हमने, जो हमारे पास रेंज सेट होगा सीक्वेंस का, may have finite number of term, उसके पास फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स या टर्म्स होंगे भी, ठीक है। सीक्वेंस होगी उसके अंदर इनफाइनाइट नंबर, रेंज के अंदर फाइनाइट वैल्यूज आएंगी भी, ठीक है। पढ़ लिया, फिर से देख लीजिए भाई रेंज ऑफ सीक्वेंस क्या होती है। जो हमारे पास सीक्वेंस होगी उससे कुछ डिस्टिंक्ट टर्म मिलेंगी, उनका जो सेट होगा ना उसको हम कहेंगे range of a set, range of a sequence. A N, जैसे हमने कोई सीक्वेंस ले ली ए एन, ये क्या है, माइनस वन की पावर एन, एन क्या होना चाहिए भाई, नेचुरल नंबर से बिलोंग होना चाहिए, तो एन की वैल्यू पुट करके देखेंगे one two three four five, ठीक है। वन पुट करेंगे तो माइनस वन आएगा, टू पुट करेंगे तो वन आएगा, थ्री पुट करेंगे तो फिर से माइनस वन आएगा, फोर पुट करेंगे तो वन आएगा, फाइव पुट करेंगे तो माइनस वन आएगा, ऐसे ही चलता रहेगा अभी। तो दो ही डिस्टिंक्ट वैल्यूज़ मिली हमें, वन और माइनस वन, तो रेंज क्या हो गई इस सेट की, इस सीक्वेंस की, माइनस वन और वन, ये रेंज ऑफ सेट आ गया हमारा सीक्वेंस का। अब क्या है, सीक्वेंस होती है उसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स होंगी और जो रेंज होगा उसके अंदर कुछ फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स मिलेंगे।